Hello everyone, welcome back to our channel Daily Shorts with Vikas. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Screening Criteria और जो SELECTION CRITERIA है for the post of Assistant Professor in Universities. जो UNIVERSITIES हैं उनमें जो Assistant Professor के लिए वैकेंसीज निकलती हैं और उनमें जब हम अप्लाई करते हैं तो हमारे पास जो Screening Criteria UGC ने सेट किया हुआ है और जो SELECTION CRITERIA है, तो उस वीडियो में आज हम वो जानेंगे। जो COLLEGE CADRE पे जो HPSC एग्जाम करवाती है उसका जो SELECTION CRITERIA है और जो Screening Criteria है वो ऑलरेडी हम उस पर एक वीडियो बना चुके हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। COLLEGE CADRE के लिए आप अगर देखना चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे UNIVERSITIES के अंदर जब हम अप्लाई करते हैं तो अभी उसमें क्या है, एक नया रूल और जोड़ दिया गया है जो अभी आपको अगर बताएं तो पीएचडी मैंडेटरी की गई है। ये 2018 में जब प्रकाश जावड़ेकर हमारे एजुकेशन मिनिस्टर थे तो उन्होंने अनाउंसमेंट की थी कि 2021 जुलाई से अगर आप UNIVERSITIES में अप्लाई करते हो तो आपके पास पीएचडी होनी ज़रूरी है, अनिवार्य कर दी गई थी वो। पहले हमारे पास ऐसा नहीं था, अगर आप UNIVERSITY CADRE में पहले अप्लाई करते थे तो आपके पास जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो एक मास्टर डिग्री प्लस उस मास्टर डिग्री में आपके पास नेट का एग्जाम आपका क्वालिफाई होना चाहिए। तो पहले ये मिनिमम क्राइटेरिया था UNIVERSITIES में अप्लाई करने के लिए। ये सिर्फ UNIVERSITIES के लिए है, ना कि COLLEGE CADRE के लिए। तो COLLEGE CADRE में ये ऐसा नहीं है जो HPSC एग्जाम करवाती है COLLEGE CADRE में, COLLEGE CADRE के लिए ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है। COLLEGE CADRE की जो वीडियो बनाई थी हमने उसमें देखा था हमने पीएचडी की कुछ वेटेज है उसके अंदर, लेकिन वो पीएचडी एक एसेंशियल क्राइटेरिया नहीं है COLLEGE CADRE में। लेकिन UNIVERSITY CADRE में ये एक एसेंशियल क्राइटेरिया है। अभी अगर आप UNIVERSITIES में Assistant Professor के लिए अप्लाई करोगे तो आपको आपके पास पीएचडी होनी मैंडेटरी है। तो ये न्यूज़ आई थी हमारे पास, अभी सर्कुलेट हो रही है ये न्यूज़, आपने बहुत बार देखा होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये मिसकंसेप्शन भी, मिसअंडरस्टूड भी हुआ होगा कि ये कैसे, मतलब COLLEGE CADRE के लिए भी है या नहीं है ये, या फिर ये सिर्फ UNIVERSITY CADRE के लिए है। तो ये सिर्फ UNIVERSITIES के लिए है। उसमें मेंशन किया हुआ है कि विश्वविद्यालयों में, आप विश्वविद्यालय में या UNIVERSITIES में आप अप्लाई करोगे तो आपके पास पीएचडी की डिग्री होना मैंडेटरी है। अगर आप COLLEGE में अप्लाई करते हो तो आपके लिए वहाँ पे पीएचडी डिग्री होना मैंडेटरी सी और नेट होगे तो आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन UNIVERSITY के अंदर आपके पास MSc plus NET plus PhD आपके पास तीनों होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाओगे।
आप एम नहीं है वहाँ।
तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो UNIVERSITY CADRE है उसमें देखना जो सिलेक्शन, जो स्क्रीनिंग का क्राइटेरिया है वो कुछ ऐसे बनाया हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके ग्रेजुएशन है, ग्रेजुएशन के मार्क्स हैं आपके पास। अगर आपने 80% से अबव स्कोर किया हुआ है तो आपके 15 मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने 60% और आप 80% के इन बिटवीन लाई करता है आपका स्कोर ग्रेजुएशन के जो फाइनल मार्क्स हैं आपके, तो आपको 13 मार्क्स मिलेंगे। और अगर आप 55% और 60 के बीच में आते हैं तो आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। और इससे नीचे तो कुछ कैटेगरीज में तो आप अप्लाई ही नहीं कर सकते, उसके लिए 5 मार्क्स दिए हुए हैं।
नेक्स्ट आपका है पोस्ट ग्रेजुएशन। पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अगर आप 80% से अबव आपके पोस्ट ग्रेजुएशन में तो आपको 25 मार्क्स हैं, और 60 टू 80 के बीच में है तो आपके 23 हैं, और अगर आपके 55% हैं तो उसके लिए 20 मार्क्स हैं, 55 टू 60। और इसमें भी कुछ आप देख सकते हो, कुछ कैटेगरीज वाइज हैं आपके मार्क्स, तो वो आपको मिल जाएंगे। जैसे आप जनरल कैटेगरी में जाते हो तो आप 55% से अगर आपके मार्क्स कम हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे वहाँ पे। नेक्स्ट आपका एमफिल है। एमफिल में अगर आपके 60% से अबव हैं तो आपको 7 मार्क्स हैं, और 55 टू 60 है तो आपके 5 मार्क्स हैं। अगर आपके पास पीएचडी है तो आपके 30 मार्क्स मिलते हैं। पीएचडी की वेटेज ये पहले से ही है, पहले भी पीएचडी की वेटेज बहुत ज़्यादा होती थी UNIVERSITIES के अंदर, तो जो एमएससी और नेट के कैंडिडेट्स थे वो वैसे भी रिक्रूट नहीं हो पाते थे विदाउट पीएचडी UNIVERSITIES के अंदर। स्पेशली हम UNIVERSITIES की बात कर रहे हैं, UNIVERSITIES में अगर आप विदाउट पीएचडी जाते हो तो आपकी रिक्रूटमेंट इम्पॉसिबल थी, ये पहले भी था। लेकिन अभी क्या कर दिया गया है, बस आप अप्लाई ही नहीं कर पाएंगे। जो एमएससी नेट वाले जो कैंडिडेट्स थे वो अब अप्लाई ही नहीं कर पाएंगे, यानी कि वो इंटरव्यू को ही नहीं फेस कर पाएंगे वहाँ पर। पहले ये होता था कि वो इंटरव्यू को फेस कर लेते थे, लेकिन सिलेक्शन का चांस तो बहुत बहुत ही लो होता है विदाउट पीएचडी UNIVERSITIES के अंदर। तो नेक्स्ट आपका है नेट और जेआरएफ। नेट और जेआरएफ के आपके अगर आपका नेट है तो उसके लिए आपके 5 मार्क्स हैं, और अगर आपके पास जेआरएफ है तो उसके लिए 7 मार्क्स हैं, और अगर आपने स्टेट लेवल कोई टेस्ट क्लियर किया हुआ है तो उसके 3 मार्क्स हैं। फिर नेक्स्ट आपका जो सिक्स्थ नंबर पे यहाँ पे जो रिसर्च पब्लिकेशंस हैं उनके लिए आपके 2 marks for each research publication, आपके मैक्सिमम आपको 10 मार्क्स मिल सकते हैं। जैसे अगर आपके मान लो कि 6 पेपर पब्लिश हुए हैं, आपने पीएचडी के दौरान 6 या 7 पेपर्स निकाले हैं, तो आपको मैक्सिमम 10 मार्क्स ही मिलेंगे। जो आपके 5 पेपर होंगे उनको ही काउंट किया जाएगा। जैसे अगर आप किसी के 3 हैं तो उसको 6 मार्क्स मिलेंगे, किसी के 5 हैं उसको 10, और किसी के 6 हैं उसको भी 10 मिलेंगे। नेक्स्ट आपका टीचिंग एक्सपीरियंस और पोस्ट डॉक एक्सपीरियंस के आपके 10 मार्क्स हैं, 2 marks for 1 year each, ये यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। और अगर आपका टीचिंग एक्सपीरियंस एक साल से कम है तो ये मार्क्स को कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे किसी का 6 मंथ का है तो उसको एक मार्क, 1 मार्क मिल जाएगा। नेक्स्ट आपका अवार्ड्स में अगर आपके पास कोई इंटरनेशनल या नेशनल लेवल के अवार्ड हैं तो मैक्सिमम आपको 3 मार्क्स अलॉट किए जाएंगे उसके लिए, और अगर आपके पास स्टेट लेवल के कोई अवार्ड हैं तो उसके लिए 2 मार्क्स हैं आपके पास। ये जो क्राइटेरिया है, ये क्राइटेरिया बनाया हुआ आपका Screening Criteria. नेक्स्ट आप इसमें देखोगे जैसे ये जो क्राइटेरिया है ये टोटल हमारा 100 मार्क्स का हो जाता है, जो अकेडमिक, ये एकेडमिक स्कोर है हमारा। जैसे आपके पास एमफिल और पीएचडी अगर आपके पास दोनों हैं तो मैक्सिमम आपको 30 मार्क्स ही मिलेंगे। जेआरएफ, नेट, सेट आपके पास है तो मैक्सिमम आपको 7 मार्क्स हैं, और अवार्ड्स की कैटेगरी में भी आपको मैक्सिमम 3 मार्क्स हैं। ये है आपका कि ये मैंने पहले ही बता दिया आपको। और इसमें आपका देखो जैसे यहाँ पे दिया हुआ है जो एकेडमिक स्कोर आपका 80 मार्क्स का हो गया है, रिसर्च पब्लिकेशन आपकी 10 मार्क्स की और टीचिंग एक्सपीरियंस आपका 10 मार्क्स का, तो टोटली 100 मार्क्स का हो जाता है ऐसे।
और ये जो आपका है ये हंड्रेड मार्क्स का है, ये एकेडमिक वेटेज है आपकी, हंड्रेड मार्क्स आपके ये एकेडमिक स्कोर को जोड़ के बनाए गए हैं। फिर जो आपका SELECTION CRITERIA ये है Screening Criteria. जब आप SELECTION CRITERIA आपका क्या होता है, जब आपका SELECTION CRITERIA है कि आप इंटरव्यू फेस करोगे या नहीं करोगे, ये तो स्क्रीनिंग है, जस्ट आपकी स्क्रीनिंग है। तो उसमें क्या होता है, आपका एकेडमिक रिकॉर्ड होता है ना, जो एकेडमिक रिकॉर्ड और रिसर्च परफॉर्मेंस जो अभी आपने ऊपर देखा वो हंड्रेड मार्क्स की थी, उसको क्या किया जाता है, उसका फिफ्टी परसेंट वेटेज है, उसका आपका फिफ्टी परसेंट वेटेज है। जैसे अगर आपके पास क्या है, अगर आपके ऊपर जो आपका एकेडमिक स्कोर था, जैसे ये जो एकेडमिक स्कोर था, अगर आपके इसमें जैसे कि एटी मार्क्स बनते हैं आउट ऑफ हंड्रेड, तो आपका जो ये एकेडमिक स्कोर है SELECTION CRITERIA में ये फिफ्टी में से आपके फोर्टी हो जाएंगे, तो ये फिफ्टी परसेंट वेटेज दी जाती है आपके एकेडमिक स्कोर को। फिर ये होता है बी जो आपका दिया हुआ है असेसमेंट ऑफ डोमेन नॉलेज, ये थर्टी मार्क्स का है। ये आपका डिपेंड करता है, एक UNIVERSITY से UNIVERSITY भी डिपेंड कर जाता है कि UNIVERSITY अपना अपना असेसमेंट ऑफ डोमेन नॉलेज वो कैसे करती है। कोई UNIVERSITY अगर रिटन एग्जाम लेके करना चाहती है, अलग अलग मेथड्स हैं इसको करने के, तो वो आपको बता दिए जाते हैं जहाँ भी आप अप्लाई करते हो वो पहले ही नोटिफाई कर देते हैं इस चीज़ को कि आपका ये जो थर्टी मार्क्स का है ये क्या होगा, डोमेन नॉलेज या असेसमेंट ऑफ डोमेन नॉलेज आपका है जो कैसे होगा, ये UNIVERSITIES पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट आपका इंटरव्यू परफॉर्मेंस है वो ट्वेंटी मार्क्स की है। तो जैसे यहाँ पे जो ये हंड्रेड मार्क्स का क्राइटेरिया बन जाता है और ये आपका फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ से बनती है, ये आपका स्कोर होता है फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए। ये SELECTION CRITERIA है, ऊपर वाला Screening Criteria था। अगर आप स्क्रीनिंग में क्वालिफाई करते हो तो तभी आपका इंटरव्यू होगा। और जो ये जो असेसमेंट ऑफ डोमेन नॉलेज है ये एक रिटन एग्जाम हो सकता है, कैसे भी हो सकता है, ये UNIVERSITIES डिसाइड करती हैं। तो ऐसे आपका UNIVERSITIES के अंदर सिलेक्शन होता है। जो COLLEGE CADRE में था हमने पहले ही बताया था, मैं थोड़ा सा आपको इस वीडियो में भी थोड़ा सा ब्रीफिंग दिखा देता हूँ। जैसे आपके पास अगर एम फिल पी एच डी है और नेट एम फिल पी एच डी है तो इनके थ्री मार्क्स हैं। आपके पास ये मैंडेटरी नहीं है, वहाँ पे मार्क्स की वेटेज भी कम होती है आपकी पी एच डी की। लेकिन अगर आप UNIVERSITY CADRE पे जाते हो तो ये मार्क्स की वेटेज बहुत ज़्यादा होती है पी एच डी की। जैसे हमने यहाँ पे देखा कि पी एच डी के लिए आपके पास थर्टी मार्क्स की वेटेज है आपकी, और आपकी रिसर्च पब्लिकेशन भी होती है तो टेन मार्क्स उनके हो जाते हैं। तो अगर आप देखें तो मैक्सिमम पीएचडी का जो स्टूडेंट है वो फोर्टी मार्क्स ले सकता है, तो फोर्टी मार्क्स और विदाउट पीएचडी स्टूडेंट आपके फोर्टी मार्क्स पीछे रह जाएगा। तो इसलिए UNIVERSITY CADRE में जो भी स्टूडेंट्स विदाउट पीएचडी अप्लाई करते थे तो उनका सिलेक्शन का जो रेट है वो बहुत कम है। आप ना मात्र ही कह सकते हो कि आप विदाउट पीएचडी UNIVERSITY के अंदर रिक्रूट नहीं हो सकते एज एन Assistant Professor. तो अभी ये पीएचडी मैंडेटरी कर दी गई है, पहले स्टूडेंट्स अप्लाई कर देते थे लेकिन अब अप्लाई भी नहीं कर पाएंगे। अगर आपको COLLEGE CADRE वाली वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, आप वहाँ से देख लेना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें इसको, और जो हमारा चैनल है डेली शॉर्ट्स विद विकास इसको सब्सक्राइब करें।